हे गाइस, मेरा नाम अमित और आप देखें Gyan4all. तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपके लिए macbook अच्छा है या फिर एक windows laptop. तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो जो चीज़ बताऊंगा वो सबकी सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's start. तो बात करते हैं सबसे पहले हम एप्पल के बारे में। तो एप्पल का macbook जो आता है, जो कि हमें पहले देखने को मिलता था, उसके अंदर हमें इंटेल का प्रोसेसर देखने को मिलता था, जैसे कि आई फाइव, आई सेवन, I nine वगैरह। ये जो सारे प्रोसेसर थे हमें इंटेल के देखने को मिलते थे इनके macbook, macbook में एप्पल के। फिर उसके बाद एप्पल ने 2020 के अंदर अपना खुद का प्रोसेसर निकाला, जो कि A R M based M one chip वाला प्रोसेसर है, जो कि अभी macbook air और macbook pro लॉन्च हुआ, इनके अंदर इनका खुद का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि एम वन चिप के साथ आता है। और ये जो एम वन वाला, एम, एम वन वाला प्रोसेसर है, ये जो इंटेल का प्रोसेसर था उसके मुकाबले काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और काफ़ी अच्छा है, क्योंकि जो इंटेल के प्रोसेसर थे उनके अंदर हमें काफ़ी हीटिंग इशू वगैरह भी देखने को मिलता था, बट जो एम वन वाला चिप्स है इसके अंदर हमें हीटिंग इशू वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता। और इस चीज़ को अगर आपको देखना है तो यूट्यूब पे कई सारी वीडियो है इसकी कंपैरिजन की, स्पीड टेस्ट वगैरह की, ये चीज़ आप जाके देख सकते हो। तो बात करते हैं सॉफ्टवेयर के बारे में। तो जो macbook होता है उसके अंदर हमें मैक ओ एस बिग सर, अभी जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है इनका, ये अपडेट इसके अंदर आया, जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर के साथ आया है। अब वहीं पे बात करते हैं इसके अंदर हमें सॉफ्टवेयर की। तो इसके अंदर जैसे कि आपने इस साल अभी इस टाइम पे macbook खरीदा तो आपको काफ़ी चार पाँच सालों तक इसके अंदर हमें अपडेट मिलता रहता है, जो कि एप्पल की तरफ से इनका मैक ओ एस वाला अपडेट होता है। इसके अंदर कई जो हर बार मैक ओ एस जो मैक ओ एस अपडेट आता है उसके अंदर काफ़ी नए नए फीचर देखने को मिलते हैं और काफ़ी चीज़ें जो है फिक्स की जाती है। एप्पल की मुझे यही एक सबसे अच्छी बात लगती है कि चाहे इनका आईफोन हो, चाहे आईपैड हो, चाहे फिर एप्पल वॉच हो या फिर इनका macbook हो, इनके अंदर सबके अंदर हमें तीन चार साल तक अपडेट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से सिक्योरिटी में भी कोई इशू वगैरह नहीं आता और जो laptop और जो हमारे जो डिवाइस होता है वो अच्छे तरीके से वर्क करता है। अब वहीं पे बात करते हैं इसके अंदर इकोसिस्टम की एप्पल के। तो अगर आपके पास एक macbook है और एक आईफोन है या फिर एप्पल वॉच है या फिर आईपैड है या फिर कोई भी चीज़ है एप्पल की, तो इनका जो इकोसिस्टम होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। जैसा कि अभी तक की इंडस्ट्री में कोई भी ऐसा इकोसिस्टम नहीं है जितना कि एप्पल अच्छा इकोसिस्टम देता है। जैसे कि अगर आपके पास एक आईफोन है और आपके पास macbook है, तो जो जो चीज़ आप अपने आईफोन पर कर रहे हो, जैसे कि आपने कोई भी ब्राउजर ओपन कर लिया और आप उस पर काम कर रहे हो, फिर आपने अपने फ़ोन को चार्ज पर लगा दिया, फिर आप अपने macbook पे आते हो, तो उस जो टास्क आपने वहां पे छोड़ा है उस टास्क को आप आके यहाँ पे अपने macbook पे कंप्लीट कर सकते हो। उसी के साथ अगर और बात करें तो इसके अंदर आपको जैसे कि आपके फ़ोन पे किसी का फ़ोन आ रहा है तो वो चीज़ आप अपने macbook पे भी उसको रिसीव कर सकते हो, किसी के मैसेज का रिप्लाई दे सकते हो, या फिर कई भी चीज, कई कुछ और भी कोई चीज़ें होती हैं जैसे कि व्हाट्सएप वगैरह या फिर मेल वगैरह, कुछ भी चीज़ होती है जो कि आप अपने फ़ोन पे कर सकते हो, वो चीज़ सेम टू सेम आप अपने macbook पे भी कर सकते हो अगर आपका डिवाइस उससे कनेक्ट है तो, अगर आप उसके इकोसिस्टम में हो तो।
वहीं पे अगर बात करें अगर इसके अंदर एप्पल वॉच की, तो एप्पल वॉच पे भी सेम ऐसा ही है सब कुछ। आप इस पे इनके इकोसिस्टम के अंदर जितना भी आईपैड हो या कोई भी चीज़ हो, अगर आपके पास एक आईपैड है और सिर्फ एप्पल वॉच है या फिर आईपैड है और एक आईफोन है, तो अगर आप आईफोन पे कोई भी टास्क कर रहे हो तो अगर आपने उसको चार्ज पे लगा दिया, फिर आपने उसको छोड़ दिया और आपने दूसरे कमरे में चले गए, अगर वहाँ पे आपका आईपैड पड़ा तो आप वो जो जो टास्क आपने वहाँ अपने अपने आईफोन पे छोड़ा है इनकम्प्लीट, वो आप जाके अपने आईपैड पे उसे कंप्लीट कर सकते हो। तो ये चीज़ होती है एप्पल की इकोसिस्टम। और एप्पल के अंदर जो अभी इनका न्यू प्रोसेसर आया जो कि एम वन चिप वाला आया है, इसके अंदर आपको जितने भी आईफोन के अंदर आपको ऐप्स देखने को मिलती है, जो भी जितनी भी ऐप्स होती है, तो वो सारी की सारी ऐप जो है आप इनके macbook जो कि अभी एम वन चिप वाला है उसके अंदर आप ये सारी ऐप यूज कर सकते हो, वो भी इनके ऐप स्टोर से ही डाउनलोड करके। तो ऐप वगैरह भी आप इसके अंदर ईजिली से इंस्टॉल करके और उसे चला सकते हो, जैसे कि Facebook हो गया, व्हाट्सअप हो गया, या फिर सबवे सर्फर, ये छोटी मोटी जो गेम वगैरह भी है, ये चीज़ भी आप इसके अंदर यूज कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशन आपने डाल रखी है वो चीज़ भी आप अपने macbook पे यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं macbook के सॉफ्टवेयर के बारे में। तो इसके अंदर आपको जो भी सॉफ्टवेयर देखने को मिलते हैं, इसका जो आइकन वगैरह होता है बहुत ही स्मूथ होता है और इनके अंदर जो भी आप अगर कोई टास्क वगैरह करते हो तो काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस के साथ कर सकते हो। इसके अंदर आपको किसी भी तरह का लैग देखने को नहीं मिलेगा, ना ही ये laptop जो है आपको कभी हैंग होता हुआ मिलेगा। इसके अंदर आपको जो एनिमेशन वगैरह देखने को मिलेगा वो बहुत ही अच्छा और स्मूथ एक्सपीरियंस हमें देता है। अभी बात करते हैं जो इसका इंटरफेस होता है, यूज़र इंटरफेस, वो काफ़ी फ्रेंडली होता है और काफ़ी ईजी टू यूज़ होता है। वहीं पे अब अगर बात करें इसके अंदर प्रोडक्टिविटी की, तो इसके अंदर आप जो है movie editing, video editing, photo editing, ये सारी जो चीज़ें हैं काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस के साथ कर सकते हो। और यही नहीं, इसके अंदर आप वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग वगैरह ये सब काफ़ी जो चीज़ें होती हैं बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस के साथ कर सकते हो। इसके अंदर आपको किसी भी तरह का लैग देखने को नहीं मिलेगा। और वहीं पर जो विंडो laptop होते हैं उसके मुकाबले इसके अंदर आपको बहुत ही जल्दी वीडियो रेंडरिंग देखने को मिलेगी। जैसे कि आप वीडियो एक्सपोर्ट वगैरह करते हो तो जो विंडो के अंदर टाइम लगता है उससे बहुत ज़्यादा कम टाइम लगेगा आपको macbook के laptop में वीडियो रेंडर करने के लिए। इसके अंदर आपको फाइनल कट प्रो वगैरह देखने को मिलता है जो कि वीडियो एडिटिंग के लिए यूज़ होता है। और जो भी जितने भी बड़े बड़े लोग हैं जो कि बड़े प्रोडक्शन वाले हैं वो लोग macbook ही यूज़ करते हैं। अगर आप लोग कोई प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करते हो तो macbook आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसके अंदर आप जो प्रोडक्टिविटी वाला वर्क कर, करना चाहते हो वो इसके अंदर आप बहुत ही ईजिली और अच्छे और स्मूथ एक्सपीरियंस के साथ कर सकते हो। इसके अंदर आपको किसी भी तरह का लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा और ये जो है windows laptop के मुकाबले आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देगा। अब बात करते हैं कि जो एप्पल का macbook होता है क्या ये गेम के लिए बेस्ट है, इसके अंदर गेम वगैरह प्ले कर सकते हैं या फिर नहीं। तो इसके अंदर आप छोटी मोटी गेम जो होती है जो कि ऐप स्टोर पे या फिर छोटी मोटी गेम जो होती है वो चीज़ें गेम आप इसके अंदर चला सकते हो। बट जैसे कि आप अगर जी टी ए फाइव या उससे भी हाईली गेम होती है जो साइबर पंक वगैरह टू थाउजेंड सेवेंटी सेवन, ये सब जो गेम होते हैं जो कि मतलब हाई एंड पी सी गेम होती है, ये गेम आप इसके अंदर नहीं चला सकते, क्योंकि जो एप्पल का macbook बनाया जाता है वो स्पेशली प्रोडक्टिविटी वर्क के लिए बनाया जाता है, इन गेम गेमिंग वगैरह के लिए नहीं बनाया जाता।
अब बात करते हैं वहीं पर windows laptop की। तो windows laptop जो है इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिलते हैं और इसके अंदर आप इसके अंदर भी इकोसिस्टम होता है। जैसे कि अगर विंडो टेन आप यूज़ करते हो अगर अपने laptop के अंदर, तो उसके अंदर आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को उससे कनेक्ट कर सकते हो, उसके थ्रू मैसेज वगैरह कॉल वगैरह अपने laptop पे रिसीव कर सकते हो। जैसे कि आप अपने macbook पे कॉल वगैरह रिसीव कर सकते हो, उसी तरह से आप windows पे भी कॉल रिसीव कर सकते हो अगर आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है तो। windows के windows के अंदर आईफोन भी कनेक्ट होता है, बट उस हिसाब से वर्क नहीं करता जिस हिसाब से वो macbook के साथ वर्क करता है। अब बात करते हैं windows के अंदर एप्लीकेशन की, तो विंडो के अंदर आपको काफ़ी एप्लीकेशन मिल जाते हैं, काफ़ी सॉफ्टवेयर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि एडोबी प्रीमियम प्रो, ये सारे जो फोटोशॉप और लाइट रूम वगैरह, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको windows laptop के अंदर भी देखने को मिलते हैं और यही चीज़ आपको सेम टू सेम एप्पल के macbook में भी देखने को मिलता है। बट एप्पल के macbook में आपको फाइनल कट प्रो जो है इनका खुद का सॉफ्टवेयर है, वो चीज़ आप उसके अंदर चला सकते हो और प्रीमियम प्रो ये भी उसके अंदर चला सकते हो। बट वहीं पे बात करें अगर windows के अंदर, तो windows के अंदर आप फाइनल कट प्रो को नहीं चला सकते, सिर्फ प्रीमियम प्रो को चला सकते हो। अब उसके बाद बात करते हैं गेमिंग की, तो जो गेमिंग वाले laptop होते हैं windows के अंदर, आप windows के अंदर आपको हर एक बजट वाले laptop देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप मिड रेंज और लो रेंज या फिर हाई रेंज वाले देखते हो। देखो इसके अंदर तीन कैटेगरी के लोग आते हैं, जैसे कि एक होते हैं स्टूडेंट जिनको सिर्फ अपने अपने कोडिंग से काम है और छोटी मोटी ब्राउजिंग करनी है और या फिर वीडियोस वगैरह देखनी है। तो windows के अंदर अगर ये चीज़ देखना चाहते हो आप, तो जो स्टूडेंट होते हैं उनके लिए भी इसके अंदर तीस हज़ार के अंदर laptop आ जाते हैं। जैसे कि अगर आप किसी अच्छी कंपनी के लेते हो तो वो तीस से पैंतीस हज़ार के अंदर आ जाता है I three, जिसके अंदर आपको अच्छे खासे फीचर मिल जाते हैं और आप कोडिंग वगैरह और छोटी मोटी चीज़ें जो है उसमें कर सकते हो आसानी से। वहीं पर उसके बाद जो दूसरे बजट वाले आते हैं जो कि गेमर्स होते हैं, तो उनके लिए भी जो इनका आई फाइव वाला प्रोसेसर वो भी मिल जाता है, जो कि पचास से साठ हज़ार के अंदर ये जो है गेमिंग पीसी, गेमिंग laptop जो है मिल जाता है, जिसमें कि आपको अच्छी खासी रैम होगी आठ से सोलह जी बी की, एनवीडिया की ग्राफिक वगैरह मिल जाएगी और आई फाइव का प्रोसेसर मिल जाएगा, जिसके अंदर आप ईजिली भी ईजिली जो है गेमिंग वगैरह कर सकते हो। वहीं बात करते हैं जो और अच्छी गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं और प्रोडक्टिव भी, अगर वो प्रोडक्टिविटी वाला वर्क भी और गेमिंग वर्क भी करना चाहते हैं तो उसके लिए उनको आई सेवन वाला प्रोसेसर लेना पड़ेगा, जिसके जिस जो कि अस्सी से नब्बे हज़ार के या एक लाख के अंदर ये जो laptop है आ जाता है, जिसके अंदर आपको बत्तीस जी बी तक रैम मिलेगी और इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे खासे प्रोसेसर मिलेंगे, जैसे कि आई आई सेवन वगैरह। और उसी के साथ इसके अंदर आपको जो है एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड वगैरह मिलेगा, और जिसकी वजह से आप अपने गेमिंग भी कर सकते हो और साथ के साथ आप उसमें प्रोडक्टिविटी वाला वर्क भी कर सकते हो, जैसे कि वीडियो एडिटिंग या फोटो एडिटिंग वाला, ये सब चीज़ें भी आप उसके अंदर कर सकते हो। तो अगर आप लोग हाईली हाईली गेमिंग बजट वाला पीस laptop लेते हो तो उसके अंदर आप दोनों चीज़ कर सकते हो। बट जो एप्पल के macbook होते हैं उसके अंदर आप सिर्फ प्रोडक्टिविटी वाला वर्क कर सकते हो, गेमिंग नहीं कर सकते हो। तो आपको चूज़ करना है कि आप प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करना चाहते हो या फिर गेमिंग वाला वर्क करना चाहते हो और प्रोडक्टिव दोनों। अगर आप सिर्फ प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करना चाहते हो तो macbook आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, और अगर आप दोनों चीज़ करना चाहते हो, गेमिंग भी प्रोडक्टिविटी वर्क भी, तो आपके लिए windows laptop सबसे अच्छा होगा। अब बात करते हैं कि windows laptop की बैटरी कैसी होती है और macbook की बैटरी लाइफ कैसी होती है।
तो अभी जो इनका macbook आया जो कि एम वन चिप के साथ आया, तो इसके अंदर हमें अगर आप नॉर्मली टास्क वगैरह करते हो, वीडियोस वगैरह देखते हो या फिर म्यूजिक वगैरह सुनते हो, ब्राउजिंग वगैरह करते हो, वीडियो एडिटिंग नहीं करते हो, तो इसके अंदर आपको 15 से 16 घंटे तक की बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। और वहीं पे बात करें अगर विंडो के अंदर, तो विंडो के अंदर आपको स्टार्टिंग से ही बैटरी लाइफ कम देखने को मिलती है, किसी में लास्ट में बारह बारह घंटे तक की बैटरी लाइफ देखने को मिलती है। बट जब ये laptop पुराने होने लगते हैं विंडो के, तो इनकी जो बैटरी लाइफ वो डाउन होने लगती है। जैसे कि पहले जो 12 घंटे होती है वो फिर 7 घंटे 8 घंटे, ऐसे ऐसे जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा इनकी बैटरी लाइफ जो है गिरती जाएगी और इनकी परफॉर्मेंस भी जो होगी वो भी गिरती जाएगी। अब वहीं पे बात करें अगर macbook की, तो macbook में आपको स्टार्टिंग में ही 15-16 घंटे की बैटरी लाइफ देखने को मिलती है। और वहीं पे जैसे जैसे macbook पे अगर आप कोई हैवी टास्क वगैरह करते हो, जैसे कि वीडियो एडिटिंग करते हो 4K में और फोटो एडिटिंग करते हो और उसके बाद भी वीडियोस वगैरह देखते हो, तो उसके अंदर तब भी आपको 7 से 8 घंटे तक की बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। और यही नहीं, जो macbook होते हैं जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है तो इनकी परफॉर्मेंस में भी कोई कमी नहीं आती, बस 19-20 का फ़र्क आता है। बाकी इनकी जो बैटरी लाइफ है वो 8 घंटे तक चलती चलती है और उसी के साथ साथ इनकी जो परफॉर्मेंस होती है वो भी उसी लेवल पर रहती है। आपको 4-5 साल तक कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी macbook के अंदर। और वहीं पे बात करें अगर windows के laptop के अंदर, तो जो windows के laptop होते हैं जैसे जैसे पुराने होते जाते हैं इनकी परफॉर्मेंस गिरती जाती है और इनकी जो बैटरी लाइफ है वो भी खत्म होती जाती है। ये चीज़ मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। मेरे पास एक windows का laptop है और वो 2 साल भी नहीं हुआ था, उसके बाद से उसकी बैटरी जो है पहले तो 4-5 घंटे, 4 या 5 घंटे हार्डली चलती थी और धीरे धीरे जो उसकी बैटरी है 1 घंटे 2 घंटे, और अब तो जो है जब तक उसको चार्ज पे ना लगाऊं तब तक वो चलता ही नहीं है। अगर चार्ज से मैंने हटा दिया 2 मिनट के लिए तो तुरंत ही शट डाउन हो जाता है, बिना चार्ज पे लगाए वो चलता ही नहीं है। वहीं पे मेरे फ्रेंड के पास एक macbook है, वो जो है 3 साल पुराना हो चुका है, बट अभी भी उसकी बैटरी लाइफ जो है 6 घंटे तक है। तो डिपेंड करता है आप लोग एक प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करना चाहते हो या फिर गेमिंग करना चाहते हो और उसके साथ प्रोडक्टिविटी वाला वर्क। अगर आप ऑफिशियली वर्क करना चाहते हो और सिर्फ प्रोडक्टिविटी वर्क करना चाहते हो, जैसे कि वीडियो एडिटिंग वगैरह, फोटो एडिटिंग वगैरह, तो आपके लिए macbook सबसे बेस्ट रहेगा जो कि एम वन वाला चिपसेट है। और वहीं पे अगर आप गेमिंग और प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करना चाहते हो तो आपके लिए windows laptop सबसे बेस्ट रहेगा। अगर आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी गेम है तो आप windows laptop के लिए जाओ, और अगर आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी प्रोडक्टिविटी वाला वर्क है तो आप macbook के लिए जाओ। macbook के अंदर आपको जो स्टार्टिंग प्राइस देखने को मिलती है वो जो अभी एम वन वाला चिप है वो छियानबे हज़ार से देखने को स्टार्टिंग प्राइस मिलती है, जो कि इसका बेस वेरिएंट है। उसके बाद अगर आप कस्टमाइज़ करते हो अपने laptop को तो उसका रेट बढ़ता जाएगा। और उसी में अगर आप windows laptop के अंदर देखते हो तो आपको ज़्यादा नहीं, मतलब 70-80 हज़ार के अंदर फिर भी आपको एक अच्छा laptop मिल जाएगा। बट मैंने आपको वही बताया कि जो macbook होते हैं वो फ्यूचर प्रूफ होते हैं, आपको 4-5 साल तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि जो macbook होता है इनका सॉफ्टवेयर भी खुद का होता है और हार्डवेयर भी खुद का होता है, तो इसलिए जो इनका ऑप्टिमाइजेशन होता है बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करता है। बट वहीं पे बात करें अगर हम windows laptop की, तो windows laptop के अंदर आपको हार्डवेयर दूसरे का देखने को मिलता है अलग अलग कंपनी का और सॉफ्टवेयर अलग का, तो इसलिए इनका जो ऑप्टिमाइजेशन होता है वो काफ़ी अच्छा नहीं होता। बस हाँ, एक कह सकते हैं कि एक लेवल तक होता है, बट उतना अच्छा नहीं होता जितना हमें macbook के अंदर देखने को मिलता है।
अब वहीं पे लास्ट में बात करते हैं कि जो laptop है windows के, उसके अंदर हमें अलग अलग प्राइस पॉइंट पे अच्छे अच्छे स्पेक्स के साथ देखने को मिलते हैं और काफ़ी पावरफुल भी देखने को मिलते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से आप उसमें पैसा लगाओगे उस हिसाब से आपको पावरफुल देखने को मिलेगा। बट वहीं पे मैं आपको फिर से कहना चाहता हूँ कि डिपेंड करता है आप पे कि आप एक प्रोडक्टिविटी वाला वर्क करना चाहते हो या फिर आप गेमिंग, आपके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी कौन सी है, गेमिंग है या फिर प्रोडक्टिविटी वर्क। तो डिपेंड करता है आप पे कि आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है, गेमिंग है। अगर गेमिंग है आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी तो आप windows laptop के लिए जाओ, और अगर आपकी वही फर्स्ट प्रायोरिटी क्रिएटिविटी वर्क है तो आप macbook के लिए जाओ। दोनों की जो प्राइस है आपको, एप्पल की जो प्राइस है जो macbook के वो तो आपको छियानवे हज़ार से स्टार्टिंग देखने को मिलेगी। वहीं पे अगर बात करें विंडो की, तो विंडो की अगर आप नॉर्मल यूज़ करना चाहते हो गेमिंग और प्रोडक्टिविटी वाला वर्क, तो उसके अंदर आपको पचास से साठ हज़ार के अंदर आपको अच्छा खासा जो laptop होता है वो मिल जाएगा। जैसे कि बहुत सारे laptop इस समय अवेलेबल है काफ़ी अच्छे स्पेक्स के साथ, पचास साठ हज़ार हार्डली होगा, इसके अंदर आपको अच्छा खासा laptop मिल जाएगा। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि मेरी तरफ से दी हुई जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो करना मत भूलना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.